सीनियर तजज़ियाकार irfan siddiqui के मुताबिक कल 8 मई की निस्फ शब 9 मई 2023 को एक बरस बीत जाएगा। 365 दिन 365 रातें हमारी सियासत रंगारंग एहतजाजों और तहरीकों से बड़ी पड़ी है। सियासतदानों के हवाले से फांसी घाटों, कत्ल गाहों, बंदी खानों और जिला वतनियों तक जुल्म व सितम की दर्जनों दास्तानें बिखरी पड़ी हैं, लेकिन रद्द अमल के तौर पर ऐसे आतिश मनाजिर का धुंधला सा अक्स भी दिखाई नहीं देता जो 9 मई को हमारी लूह तारीख पर रकम हुए। ये जो कुछ भी था जुज़ियात की हद तक मंसूबा बंद था, तमाम तर हरकियात के एतबार से मुनज़्ज़म था, अहदाफ के बारे में पूरी तरह वाज़े और मकासद के हवाले से कुल्ली तौर पर गैर मुबहम। साजिश का पहला मरहला ये था कि रेड लाइन करार दिए गए बानी तहरीक इंसाफ की गिरफ्तारी के साथ ही तबले जंग बजेगा। क्वेटा से चकदरा तक सैकड़ों फौजी तनसीबात और शोहदा की यादगारों को निशाना बनाया जाएगा। मंसूबे का अगला मफरूज़ा ये था कि फौज इस यलगार का तुर्की बा तुर्की जवाब देगी, हर सू किश्तियों के पुश्ते लग जाएंगे, खून की नदियां बहेंगी, इस कुश्तो खून से तीसरा मरहला जन्म लेगा। फौज की सफों में इश्तियाल उठेगा, पहले से शरीक मंसूबा सरपरस्त पूरी कुव्वत से मुतहर्रिक होंगे, बगावत का लावा फटेगा जो जनरल आसिम मुनीर समेत सब कुछ बहा ले जाएगा। एक नया जर्नैल मसनद संभालेगा, जस्टिस बंदियाल गुड टू सी यू वाला किरदार अदा करेंगे। imran khan अस्करी बग्गी में सवार होकर वज़ीर आज़म हाउस पहुंचेंगे, इनकलाब मुकम्मल हो जाएगा। मुखालिफीन के साथ वही सुलूक होगा जो किसी भी कामयाब बगावत के बाद कामरान लश्करी हार जाने वाले मुखालिफीन से करते हैं। पीटीआई के सफ शिकन मर्दों और जांबाज खवातीन ने पहला मार्का किसी मजम्मत के बगैर सर कर लिया। तरबियत याफ्ता जत्थों की तरह 200 से ज्यादा अस्करी मकामात पर हमले किए, लेकिन फौज के दानिशमंदाना रद्द-अमल ने बाकी सारे मराहिल को ख्वाबे परेशान बना दिया। इदारे के अंदर मुतहरिक होने के लिए पर तोलते गम गसारे ने इंसाफ को गैर मौसर कर दिया गया। बाद अज़ां इनमें से बेशतर को सजाएं सुनाकर फौज से फारिग कर दिया गया, लेकिन 9 मई के मरकजी किरदार, मंसूबा साज और सहूलतकार अभी तक न सिर्फ सजाएं नहीं पा सके, इनके चेहरे भी ठोस शवाहिद और जराइम की तमाम तर तफसीलात के साथ कौम के सामने नहीं ला जा सके। 365 दिनों और 365 रातों के दौरान मैं मुसल्लह अफवाज ने हमें बार बार बताया और बावर कराया कि 9 मई कौमी तारीख का स्याह बाब है। सियासत का लिबादा ओढ़े इक्तदार परस्तों ने वो कुछ कर डाला जो 75 बरसों में हमारा दुश्मन भी न कर सका। रियासत और रियासती इदारों के खिलाफ बगावत, रिबेलियन की आग भड़काने वालों को कानून के शिकंजे में कसा जाएगा। फसादियों के बदनुमा चेहरे इंसानी हुकूक के परफरेब पर्दों में छुपने नहीं देंगे। 9 मई को बुलाएंगे, न माफ करेंगे। ये पाकिस्तान के खिलाफ बहुत बड़ी साजिश, कॉन्स्पिरेसी है। मंसूबा साजों को कैफरे किरदार तक न पहुंचाया गया तो कल कोई और सियासी गिरोह अपने मज़मूम मकासद के लिए यही कुछ करेगा। ये तमाम पुरअज़्म ऐलानात I S P R और कोर कमांडर कॉन्फ्रेंसों के एलामिये से लिए गए हैं, लेकिन तीन सौ पैंसठ दिनों और तीन सौ पैंसठ रातों के बाद भी कानून का शिकंजा कसा जा सका, न कोई मंसूबा साज कैफरे किरदार को पहुंचा। इसके बरअक्स रियासती रद्द अमल से हरासा पनागाहों में दबकी डरी सहमी तहरीक इंसाफ आठ फरवरी दो हज़ार चौबीस का साहिबा ताने दहकती धूप, कड़कती बिजलियां और बादो बाजार के तूफानों से बेनियाज होकर ऐवानों और मैदानों में सरगर्म हो चुकी है। हौसले इस कदर बुलंद हो गए हैं कि वो नौ मई की तहकीकात के लिए अदालती कमीशन का मुतालबा कर रही है। कल ही एक मरकजी खातून रहनुमा ने नौ मई को फौज का फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करार दिया। माने आसान जबान में यह है कि नौ मई दरअसल फौज का अपना तैयार करदा मंसूबा था, जिसका मलबा जालसाजी से पी टी आई के सर डाल दिया गया। तारीख बताती है कि वक्त जुर्म की संगीनी को कम कर देता है। मुजरिमों की आस्तीनों के दाग मधम पड़ जाते हैं, ढील जराइम का इर्तिकाब करने वालों की ढाल बन जाती है, मगर वो जराइम के मुकदमात इंतकामी कार्रवाइयाँ बन जाती हैं। कानून व इंसाफ का अमल तमाशा करार पाता है। सजाएं बुनियादी इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियाँ बन जाती हैं। वाफिर सरमाए के जोर पर साजिश और बगावत को कानून किरायादारी की खिलाफ वर्जी जैसा ठट्ठा मखुल बना दिया जाता है। जुर्म पस पर्दा चला जाता है, शौक चश्म मुजरिम मुदही बन जाता है। रियासत को दिफाई कटहरे में धकेल दिया जाता है और किसी और को कैफरे किरदार तक पहुंचाने के बजाय उसे अपना दामन असमत बचाने की पड़ जाती है। आज कुछ ऐसा ही मंजर दिखाई दे रहा है। बेशक इसकी बारी रातें टल गई हैं, इसके कड़े दिन भी गुजर गए हैं और इसकी जान भी संभलने लगी है, लेकिन क्या रंग आसमां भी बदल गया है? अगर ऐसा ही है तो पीटीआई भी और कौम को भी बताकर नौ मई के स्याह वर्क को अभी तकवीम से फाड़ फेंका जाए, और अगर नौ मई को माफ़ करना और बुलाना मुमकिन नहीं तो इसका भी कोई जवाज़ नहीं कि तीन सौ पैंसठ दिनों और तीन सौ पैंसठ रातों तक आईन और कानून में दर्ज जाबिर ज़ाब्ते किसी गार में असहाब कहफ जैसी तवील गहरी नींद सोए रहे। दो हज़ार ग्यारह के बरतानवी फसादात और दो हज़ार इक्कीस में ट्रंप के हामियों की कैपिटल हिल पर यलगार की मिसालें हमारे सामने हैं। दोनों ममालिक की बुनियादी इंसानी हुकूक के बारे में हसासियत हमसे कम नहीं, लेकिन कानून तेज़ी के साथ हरकत में आया। फौरी समात की अदालतें लगीं। जांघिया चुराने वाली खातून थी या स्पीकर की कुर्सी पर पाँव रखकर तस्वीर बनवाने वाला शख्स, सबको लंबी कैद सुना दी गई। माना कि ये हमारी तारीख में अपनी नौइयत की पहली संगीन तरीन मुजरमाना वारदात है और हमें ऐसी वारदातों से निपटने का कोई तजर्बा नहीं। मुहल्लिक असले से लेस तरबियत याफ्ता दहशतगर्द भी एक ही दिन शर्क व गर्ब की दो सौ से ज़्यादा अस्करी तनसीबात को निशाना नहीं बना सके, लेकिन इसका ये मतलब भी नहीं कि इंतज़ामिया, अदलिया और फ़ौज समेत तमाम रियासती अज्जाए तरकीबी किसी ठोस फैसले पर न पहुँच सकें। नौ में तीरे नीम कश की तरह सियासत के सीने में पेवस्त रहे और उससे रस्ता लहू सियासी इस्तेहकाम की रगों में बारूद बढ़ता रहे। 9 मई के तसव्वुर तराशों, मंसूबा साजों, सहूलतकारों और बलवाइयों के खिलाफ कानून और इंसाफ की सुस्त रवी का सबब जो भी है, इससे रियासत और फौज के बयानिए को नुकसान पहुंचा है। बगैर मुकदमा चलाए लंबी कैद में पड़े लोगों से हमदर्दी फितरी अमर है, जिसका मुजाहिरा 8 फरवरी को हुआ। 365 दिनों और 365 रातों के बाद किसी नए अलामिया या ताज़ा प्रेस कॉन्फ्रेंसों से काम नहीं चलेगा। अगर फौज के बकौल 9 मई को बुलाना और माफ़ करना मुमकिन नहीं और बजा तौर पर मुमकिन नहीं, तो उसे बर्फ की दीवारों वाले सर्द खाने में फेंक देना भी कार दानिश नहीं।